News 18 India.
और bihar में पूर्व मुख्यमंत्री karpoori thakur को bharat ratna दिए जाने के ऐलान के बाद क्रेडिट लेने की एक अलग ही होड़ मच गई है।
nitish kumar और lalu prasad यादव दोनों इसका क्रेडिट लेने की दौड़ में शामिल हैं।
नीतीश का दरअसल कहना है कि वो लंबे वक्त से, लंबे समय से इसकी मांग कर रहे थे।
और अब उनकी मांग मान ली गई है। इसके लिए pm modi का शुक्रिया। और लालू यादव का कहना यह है कि यह फैसला बीजेपी ने जातिगत जनगणना से डरकर लिया है।
जननायक को सर्वोच्च सम्मान, bihar में उठा सियासी तूफान। bharat ratna पर क्रेडिट की होड़, karpoori thakur हमारे हैं का शोर। केंद्र सरकार ने bihar के पूर्व मुख्यमंत्री जननायक karpoori thakur को उनकी जन्म शताब्दी पर देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान bharat ratna देने का ऐलान किया है, जिसके बाद bihar के राजनेताओं में इसका क्रेडिट लेने की होड़ सिमट गई है। कभी karpoori thakur का विरोध करने वाले नेता भी ये दावा कर रहे हैं कि उनके कहने पर ही केंद्र की सरकार ने karpoori thakur को bharat ratna देने का ऐलान किया है। आरजेडी प्रमुख लालू यादव ने ट्वीट कर लिखा है कि स्वर्गीय karpoori thakur जी को bharat ratna अब से बहुत पहले मिलना चाहिए था। हमने सदन से लेकर सड़क तक ये आवाज उठाई, लेकिन केंद्र सरकार तब जागी जब सामाजिक सरोकार की मौजूदा bihar सरकार ने जातिगत जनगणना करवाई। और यही बात लालू यादव के बेटे और bihar के डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव ने भी दोहराई। तेजस्वी यादव ने कहा कि bihar में हुई जातिगत जनगणना का असर है कि केंद्र सरकार karpoori thakur जी को bharat ratna दे रही है। दूसरी तरफ जेडीयू नेता केसी त्यागी ने इसका क्रेडिट nitish kumar को दे दिया। nitish kumar ने कहा कि आज का दिन किसी की आलोचना का दिन नहीं है।
1917 नहीं, मतलब 2017 से ही,
हाथ हटाइए, हाथ हटाइए, थोड़ा सा हाथ, लोगों नहीं जाता, एक मिनट
सर, आप थोड़ा हल्का हो जाए, आ ही नहीं रहा था।
2007 से लगातार करते रहे, हर साल करते रहे।
बस सर, हम आपसे आगे नहीं बढ़ेंगे, खाली आप हाथ मत मारिएगा।
जी।
मैंने 23 तक लगातार बोलते रहे हैं कि इसको किया जाए, किया जाए, किया जाए। तो अंत में अभी अब अंत में कल शाम में
भैया आपका सही है।
जी सर।
उन लोगों ने तय कर दिया। तो मैं धन्यवाद देता हूं और बड़ी खुशी की बात है। और इनकी जो भूमिका है, जितना ज़्यादा इन्होंने काम किया और ख़ास करके जो गरीब गुरबा तबका है,
हाँ।
भैया आपका ठीक है।
पिछड़ा, अति पिछड़ा, अन्य जो भी गरीब गुरबा तबके के और अन्य लोगों को, और इन्होंने समाज के हर तबके के उत्थान के लिए काम किया।
जी।
शोषित वंचित समाज के जो सबसे बड़े पैरोकार जो रहे, bihar के पूर्व मुख्यमंत्री, बड़े समाजवादी नेता स्वर्गीय karpoori thakur जी को bharat ratna जो है मिला है, तो इससे बहुत ही खुशी की बात है। लेकिन इसका असर कहीं ना कहीं पॉलिटिकली ये भी देखा जाएगा कि जो हम लोगों ने जाति आधारित गणना जो कराया और जो संख्या बाद में जो निकल के आई, उसके बाद ही जो भारत सरकार को जो है इस पे निर्णय लेना पड़ा। खैर जो भी बात हो, लेकिन bharat ratna मिला है तो इसका हम लोग जो है खुशी मनाते हैं।
कुल मिलाकर bihar में karpoori thakur को bharat ratna मिलने पर क्रेडिट लेने की होड़ लग गई है। हालांकि बीजेपी ने इसे लेकर बड़ा हमला बोला है। केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने लालू यादव परिवार पर निशाना साधते हुए कहा कि पिता और पुत्र दोनों ने कांग्रेस के शासन में क्यों karpoori thakur को bharat ratna नहीं दिलवाया।
आज मोदी जी एक तरफ राम के प्राण प्रतिष्ठा में शामिल होकर के सनातन पुनर्जागरण का काम करते हैं, तो वहीं कर्पूरी जी को सम्मान दे करके वंचितों को सम्मान देते हैं। मूक जो समाज में वैसे वर्ग जिनको आवाज कर्पूरी जी ने दिया, कर्पूरी जी सामाजिक समरसता के प्रतीक थे, उनको सम्मान दिया। यानी समाज का सम्मान है, पिछड़ों का सम्मान है, दलितों का सम्मान है, वंचितों का सम्मान है, सामाजिक समरसता का सम्मान है। ये लोग कर्पूरी जी को बेच करके वोट लेने वाले हैं, लालू यादव और nitish kumar.
जननायक karpoori thakur जी को bharat ratna से सम्मानित किया गया है। यह उपलब्धि सिर्फ और सिर्फ भारत के कर्मयोगी प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी का है। यह श्रेय के अधिकार सिर्फ नरेंद्र मोदी जी को है, जिनके नेतृत्व वाली सरकार, केंद्र की सरकार ने यह निर्णय लिया है।
राजनीति और क्रेडिट लेने की होड़ से अलग karpoori thakur को bharat ratna दिए जाने के ऐलान से उनका पूरा परिवार और गांव बेहद खुश है। लोग जश्न मना रहे हैं। यहां तक कि karpoori thakur के बेटे और bihar से जेडीयू के राज्यसभा सांसद रामनाथ ठाकुर ने भी इस फैसले के लिए pm modi का आभार जताया है। उन्होंने कहा कि pm modi ने खुद उन्हें फोन पर बधाई दी और 26 जनवरी के बाद मिलने के लिए दिल्ली बुलाया है।
जननायक karpoori thakur को bharat ratna का सम्मान दिया गया है और इस सम्मान के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उनके पुत्र राज्यसभा सांसद रामनाथ ठाकुर जी से बात की है। क्या कुछ बातचीत हुई है उनसे?
प्रधानमंत्री जी को मैंने बधाई दी है और 36 वर्षों के संघर्ष के बाद भारत सरकार ने जननायक karpoori thakur जी को bharat ratna की उपाधि देने का बहुत अच्छा काम किया है। मैं अपनी तरफ से, bihar वासियों की तरफ से, शोषित पीड़ित लांछित की तरफ से उन्हें बधाई देता हूँ।
तो प्रधानमंत्री जी से क्या कुछ बातचीत हुई?
प्रधानमंत्री जी ने मेरी बधाई को स्वीकार किया और कहा कि 26 जनवरी के बाद आप सभी आए, मेरे घर पर। मैं आप लोगों को से बातचीत करूंगा और आपसे बातचीत के बाद आशीर्वाद दूंगा।
bihar के पूर्व मुख्यमंत्री karpoori thakur की पहचान स्वतंत्रता सेनानी, शिक्षक और राजनीतिज्ञ के रूप में रही है। उनकी लोकप्रियता के कारण उन्हें जननायक कहा जाता था। karpoori thakur भारत छोड़ो आंदोलन में 2.5 साल जेल में रहे, 2 बार bihar राज्य के मुख्यमंत्री रहे। सामाजिक न्याय की अलख जगाने वाले नेता, समाज के दबे पिछड़े वर्गों के हित में काम किया। गरीब बच्चों की स्कूल फीस माफ करने का फैसला लिया, मैट्रिक तक की स्कूल फीस माफ करने का फैसला, सभी विभागों में हिंदी में काम को अनिवार्य बनाया, सरकारी नौकरी में पिछड़ा वर्ग को आरक्षण दिया, पिछड़ों के लिए 27% आरक्षण की व्यवस्था लागू की। इसलिए bihar के जनमानस के मन में पूर्व मुख्यमंत्री karpoori thakur की छवि एक जननायक की रही है और bharat ratna की घोषणा के बाद bihar की रीजनल पार्टियों को ये डर सताने लगा है कि कहीं बीजेपी को इसका फायदा न मिल जाए।
ये सारे लोग उस समाज शोषित, गरीब, पिछड़ों और दलितों के बल पर भी वोट पा करके केंद्र की सत्ता में आए थे, पर किसी ने karpoori thakur को यह सम्मान नहीं दिया। और जब ये ताकतें बाहर जाती थी तब कहती थी कर्पूरी जी को सम्मान नहीं मिला। तो ये मुल्क जानता है कि जो लोग ऐसी चीजों पर अब राजनीति करते हैं उनका मकसद क्या है।
bihar में जेडीयू और आरजेडी के डर का एक बड़ा कारण वोटों का गणित भी है, क्योंकि karpoori thakur पिछड़ा और अति पिछड़ा वर्ग के बड़े नेता थे और bihar में जातिगत आंकड़ों की बात करें तो bihar में पिछड़ा वर्ग की आबादी 27.12% है, अति पिछड़ा वर्ग की आबादी 36.01% है, अनुसूचित जाति वर्ग की आबादी 19.65% है, अनुसूचित जनजाति वर्ग की आबादी 1.68% है और सामान्य वर्ग की आबादी 15.52% है। ऐसे में आरजेडी और जेडीयू को अपने वोट बैंक का डर सताने लगा है, क्योंकि बीजेपी इस फैसले को पिछड़ा और अति पिछड़ा वर्ग के सम्मान में बड़े फैसले के तौर पर प्रेजेंट करने की पूरी तैयारी कर चुकी है। केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय ने कहा कि इसका क्रेडिट केवल और केवल pm modi को जाता है।
कर्पूरी जी को किस प्रकार से उनके जीवन में उनका अपमान किया है, वो अपमान आज तक लोगों को याद है, उसके साक्ष्य प्रमाण है, वो पुस्तक लिखी गई है उस पर। ये भूल गए ये लोग। karpoori thakur को जी को अपमान करना, यही इनका दोनों भाई, बड़े भाई छोटे भाई का धंधा था। ये तो केवल और केवल नरेंद्र मोदी ही ये कर सकते थे। उन्होंने ही समय पर स्वाभिमान लोगों का जगाया और पिछड़ों, गरीबों का, तमाम लोगों का सम्मान देने का काम किया। ये केवल और केवल नरेंद्र मोदी जी के खाते में जाता है।
कुल मिलाकर जननायक karpoori thakur को bharat ratna देने की घोषणा के बाद bihar में जाति की राजनीति करने वाली पार्टियां बैकफुट पर आ चुकी हैं। सवाल उठ रहा है कि अगर आरजेडी की नजरों में karpoori thakur का इतना ही सम्मान था तो पहले की सरकारों में उन्हें bharat ratna से सम्मानित क्यों नहीं किया गया।